नमस्कार दोस्तों, एडेड विद्यालयों में शिक्षकों के तैंतीस हजार पद रिक्त। जी हाँ, TGT PGT exam date और lt grade शिक्षक भर्ती पर बिग अपडेट हम आपको दिखाएंगे, क्योंकि शिक्षामंत्री जी के माध्यम से खुद बताए गए हैं। जी हाँ, बिल्कुल फ्रेश न्यूज यहां पर हम आपको दिखाने वाले हैं और आधिकारिक न्यूज दिखाने वाले हैं। शिक्षक जगत की, रोजगार जगत की हर लेटेस्ट वैकेंसी की अगर आप जानकारी पाना चाहते हैं तो आप फ्री है, बिल्कुल भी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बताया गया अगले महीने से यानी अप्रैल से नया सत्र शुरू होने जा रहा है, लेकिन उत्तर प्रदेश के राजकीय और एडेड कॉलेजों में तैंतीस हजार शिक्षकों की कमी है। जी हां, आप देख सकते हैं कि इस समय जो स्वीकृत शिक्षकों के पद हैं उसके सापेक्ष अभी तैंतीस हजार शिक्षकों के पद खाली हैं, लेकिन भर्ती का कोई अता पता नहीं है। लेकिन इस पर शिक्षामंत्री गुलाब देवी जी का कहना है कि विज्ञापन पर कार्य चल रहा है, जल्द ही शिक्षक भर्तियां की जाएंगी। वहीं पर एडेड कॉलेजों में TGT PGT के जो चार हजार एक सौ तिरसठ पद है उसमें आवेदन लेकर उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड महीनों से निष्क्रिय है। इस पर उन्होंने कुछ भी नहीं बोला कि एग्जाम होगा या नहीं होगा। वहीं पर lt grade उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को रिक्त पदों की सूचना भेज दी गई है, लेकिन वहां पर बहाना है कि अर्हता का विवाद है जिसका निर्धारण नहीं हो कारण, हो पाने के कारण हम विज्ञापन नहीं जारी कर पा रहे हैं। ठीक है, दो हज़ार अठारह के बाद कोई भी lt grade शिक्षक भर्ती नहीं आई, तो ये दोनों पर अपडेट उन्होंने दी। ठीक, तैंतीस हजार पद अलग से रिक्त हैं। वहीं पर एडेड में चपरासी की भी कमी है। जी हाँ, लगभग अगर हम बात करें तो तीन हजार एक सौ बत्तीस पद चपरासी के खाली पड़े हुए हैं। ठीक है, वहीं पर ऐसे बहुत सारे पद हैं, देख सकते हैं बहुत सारे पद हैं ऐसे खाली पड़े हुए हैं। तो वहीं पर राज्य मंत्री क्या कह रहे हैं कि आउटसोर्सिंग से चपरासी के पद भरने की व्यवस्था की गई है, यानी कि इसके लिए कोई विज्ञापन नहीं आएगा, आउटसोर्सिंग से भर लिए जाएंगे फिलहाल। लेकिन शिक्षकों के जो रिक्त पद हैं उनके विज्ञापन को निकालते हुए भरना चाहिए, बेरोजगार छात्रों को मौका मिलना चाहिए। फिलहाल कितने दिन में lt grade का विज्ञापन आएगा अभी इस पर कोई स्पष्ट जवाब नहीं दिया गया, लेकिन ये कहा गया है कि विज्ञापन आएगा और इसका लिखित आदेश मैंने पिछले वीडियो में भी आपको दिखाया था, वो जाकर आप देख।